Welcome to Vidya Saa guys, my name is Kanchan. Aaj aap sikhne wale hain tricks to add I N G to a verb. एक verb में आप I N G को कैसे ऐड करें, क्या नियम हो सकते हैं। जैसे वर्क में I N G add करते हैं डब्ल्यू ओ आर के, तो आप उसमें सीधे I N G use कर लेते हैं, वर्किंग हो जाता है, कोई भी स्पेलिंग में चेंज नहीं आता। लेकिन अगर आपको लव में I N G जोड़ना हो, L O V E I N G, तो वहाँ से ई को हटा देते हैं। तो ऐसे कई सारे नियम हैं। कई जगह आप पाते हैं कि हम वहाँ पे लास्ट वाला जो लेटर होता है उसको डबल कर देते हैं, जैसे running, R U N N I N G. तो नियम क्या है, कैसे समझे कहाँ डबल करना है कहाँ नहीं करना है, सभी tricks मैं आपको दूंगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। और हाँ, अगर ये चीज़ आपको रिटर्न फॉर्मेट में चाहिए, मतलब पीडीएफ चाहिए, तो आपको वो मिल जाएगा English Connection ऐप पर। अगर इंस्टॉल ना किया हो तो कर लें, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो नियम है, जो नियम ही नहीं है एक्चुअली अगर कहें, add I N G to the most verbs. ज़्यादातर वर्ब्स में आप पाते हैं कि I N G add करना है, सिर्फ I N G, कोई चेंजेस नहीं लाने। लेकिन इस चीज़ को कैसे समझे कि चेंजेस नहीं लाने, तो वो भी मैं आपको बताती हूँ। जैसे आप देखिए ये सभी वर्ब्स हैं, इनमें कोई चेंज नहीं आया, सीधे I N G add हो गया। ठीक है, क्या हुआ, I N G add हो गया। यहाँ वर्क के बाद I N G, talk है I N G जुड़ गया टॉकिंग, कोम है कोमिंग, जंप है जंपिंग, सिर्फ I N G. देखिए वाई है वाई I N G, कोई चेंज नहीं। सी में भी इवन I N G आया, जबकि हम लास्ट वाले ई को हटा देते हैं। आपने देखा होगा लव में हटा दिया, लाइक में हटा देंगे, लाइकिंग में ई नहीं लगता, L I K I N G, लेकिन यहाँ हमने नहीं हटाया। क्यों, ये सब मैं आपको बता रही हूँ। कैरी है तो कैरिंग हो गया, हरी है हरीइंग, फीड है फीडिंग, कोई चेंजेस नहीं आए। ठीक है, यहाँ भी देखिए इतने सारे वर्ड्स हैं, इसमें भी कोई चेंजेस नहीं आए। गो में भी इवन कुछ भी चेंज नहीं हुआ, I N G लग गया बस। ठीक है, तो क्या फ़र्क है, डू में भी सिर्फ I N G लग गया। तो आप ध्यान दें, आप पाएंगे ये दोनों ही कॉन्सोनेंट हैं, ये भी कॉन्सोनेंट है, ये भी कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट है। यहाँ आप देखिए दोनों ही वाउल्स हैं, मतलब स्वर हैं। यहाँ पे देखिए दोनों ही कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट। यहाँ देखिए एक आया वाउल, एक कॉन्सोनेंट आया, तो हो सकता है यहाँ कुछ चेंजेस होते, लेकिन यहाँ पर भी ये वाउल है, मतलब दो वाउल फिर कॉन्सोनेंट। मैं आपको इस तरीके से बताऊंगी, आप समझिएगा। कॉन्सोनेंट के लिए सी यूज़ करूंगी, वाउल के लिए we use करूंगी। ठीक है, तो यहाँ क्या है, वाउल वाउल कॉन्सोनेंट, मतलब V plus V plus C. ठीक है, अगर ये है तो भी कोई चेंज नहीं करना। चेंज हम कहाँ करते हैं बेसिकली, जब हम पाते हैं C plus V plus C. ठीक है, मतलब consonant plus vowel plus consonant, अगर ये आता है तब चेंज होता है। उसके अलावा अगर आप देख रहे हैं कि दो दो कॉन्सोनेंट हैं तो भी चेंज नहीं करना, दो दो वाउल हैं तो भी चेंज नहीं करना, अगर दो वाउल और कॉन्सोनेंट है तो भी चेंज नहीं करना। तो अगर आप नोटिस करें तो इन सब में ऐसा ही कुछ है।
यहाँ, यहाँ पे एक कॉन्सोनेंट है फिर वाउल है, इसमें भी चेंज नहीं करना। तो आप समझते हैं tricks को। Verbs that end in consonant plus E, जो कॉन्सोनेंट उसके बाद ई आए इस पर एंड होते हैं, रिमूव ई, ई को हटा दीजिए एंड ऐड आई एन जी, बहुत ही सिंपल। तो देखिए ये कॉन्सोनेंट और ये वाउल, मतलब अगर आप ऐसे ध्यान देना, ये भी ध्यान ना दें कि इसके पहले क्या आया बाद में क्या आया, ये जितने ई हैं इन्हें हम प्रोनाउंस नहीं करते, ये सभी साइलेंट हैं। मैं इसे लिवे तो नहीं बोलती, लिव बोलते हैं, इसे टाइपे नहीं बोलते, क्या बोलते हैं, टाइप। तो ये सभी ई साइलेंट हैं। जब ऐसे वाले आ जाएं तो उन ई को हम हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं और आई एन जी लगा देते हैं। तो लिव में ई हट गया आई एन जी, टाइप में ई हटा टाइपिंग, गिव में ई हटा गिविंग, हैव में भी ई हटा दिया हैविंग, ऐसे सब में देखिए ई हटा दिया हमने, इनको सबको हमने हटा दिया। चेंजिंग, डांसिंग, टेकिंग, ठीक है, फ़ोन में फोनिंग, डांस में ई हटा डांसिंग, राइट में भी हट गया राइटिंग, शेव में हटा शेविंग, स्केटिंग, होपिंग, फिर यहाँ सेविंग, ये जोकिंग, यूजिंग, इसको भी हमने हटा दिया, ठीक है, यूएसई। तो ये आपने पाया कि जहां हम इन्हें प्रोनाउंस नहीं कर रहे, लास्ट में ई है, उनको ड्रॉप कर दो। लेकिन अब आगे आएंगे, एक्सेप्शंस भी होते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। Verbs that end in I E, जब क्रिया के एंड में आई ई आएगा तब हम क्या करेंगे, आई ई है तो हम ई को हटा देंगे, तो आई एन जी अगर लगाते हैं तो डबल आई हो जाएगा, वो इनकरेक्ट हो जाएगा। अगर आई ई आए तो इस आई ई को वाई में चेंज कर देना है, फिर आई एन जी लगाना है। तो जैसे इस पे ज़्यादा वर्ब्स हैं भी नहीं, एल आई ई लाई, तो आई ई को हटा के वाई किया, एल वाई और फिर आई एन जी ऐड कर दिया। डी आई ई में आई ई को हटा के वाई किया और आई एन जी लगा दिया। टी आई ई में आई ई को हटा दिया और वाई करके I N G tying. So lying, dying, tying, इनकी स्पेलिंग पूरी तरीके से बदल गई। अब आते हैं, अभी तक आपने देखा कि ई था हटा दिया, आई ई था वाई में चेंज किया, आई एन जी लगा दिया। One syllable verbs that end in consonant plus vowel plus consonant, मतलब C plus V plus C। अब ये आएगा तभी आपको समझना है, double the last letter and add I N G। अब यहाँ पर लास्ट वाले लेटर को डबल करते हैं, देखिएगा यहाँ पे जैसे ये टैप है तो ये कॉन्सोनेंट, ये वाउल, ये कॉन्सोनेंट, टैप। और मैंने कहा वन सिलेबल वर्ब्स। अब ये जो वन सिलेबल होते हैं इसका क्या मतलब है, सिलेबल्स का क्या मतलब है? सिलेबल हम इसी चीज़ से डिवाइड करते हैं जितने वाउल्स होते हैं। इसमें एक ही वाउल है तो इसे वन सिलेबल वर्ड कहा जाएगा। अगर दो वाउल होते जो अभी मैं आपको आगे बताऊंगी तो उसे टू सिलेबल कहा जाएगा। अगर तीन वाउल्स आ जाएंगे तो मैं उसे थ्री सिलेबल वर्ड बोलूँगी। तो टैप है, जब वन सिलेबल है और क्या है कि एंड किस पे हो रहा है, C V C, consonant vowel consonant.
ठीक है। तो डबल द लास्ट लेटर, हमें डबल करना है, तो लास्ट लेटर पी है, इसको डबल कर दिया, उसके बाद ऐड क्या करना है, आई एन जी। सो ये हो गया टैपिंग। इसीलिए रनिंग बहुत ही सिंपल सा छोटा सा word, R U N, consonant vowel consonant, तो क्या करेंगे, बस एन को डबल कर देंगे, आई एन जी जोड़ देंगे। स्विम में swimming, putting, begging, cutting, sitting, getting, jogging, इन सब में आप देख सकते हैं कि ये वन सिलेबल वर्ड है और क्या है, कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट। इसे भी वन सिलेबल कहेंगे, ज़रूरी नहीं है कि तीन ही लेटर का हो। एस डब्ल्यू आई एम, यहाँ पे एस कॉन्सोनेंट है ना, वाउल नहीं है, इसलिए इसे वन सिलेबल ही कहेंगे। स्विम, स्विम, आधा स का यहाँ पे साउंड आता है। क्लियर? अब देखिए ये क्या है, एक्सेप्शन है। एक्सेप्ट डब्ल्यू एक्स और वाई, अगर लास्ट में इस सिचुएशन में भी अगर लास्ट में एक्स आ जाए, डब्ल्यू आ जाए या वाई आ जाए तो इन्हें डबल नहीं करते, सिंपल आई एन जी जोड़ देते हैं। तो ये एक्सेप्शन हो गया आपका। फिक्स में देखिए, fixing, waxing, snowing, sowing, saying, buying, तो वाई डब्ल्यू या एक्स आए तो डबल नहीं करना। ये आप आराम से याद रख सकते हैं। लास्ट के जी से पहले के तीन लेटर्स हैं ये, क्या क्या, डब्ल्यू एक्स और वाई। ठीक है, अब आते हैं verbs with more than one syllable. अब आते हैं मोर देन वन सिलेबल पे, जिसमें ज़्यादा सिलेबल्स होंगे, दैट एंड इन सेम, वही सी वी सी, ठीक है, consonant vowel consonant and stressed. अब देखिए अगर वो स्ट्रेस्ड है, जो यहाँ पे ख़त्म होगा ना एंड में, अगर इस पर स्ट्रेस दिया जा रहा है, स्ट्रेस्ड मतलब बोलते समय इस पर थोड़ा खींच के बोला जाता है, स्ट्रेस इसी पर रहता है, तो double the last letter and add I N G, तब तो हम डबल करेंगे। ठीक है, अगर इस पे स्ट्रेस नहीं है तो डबल नहीं करेंगे, ये अगला रूल होगा। इसमें भी डब्ल्यू एक्स और वाई को छोड़ के अब इसे हम पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या होता है पता है आपको, यहाँ पे हम बिगिन नहीं पढ़ते, बिगिन पढ़ते हैं। तो जो स्ट्रेस होता है वो इस पर होता है, बिगिन, तो इसलिए यहाँ ये डबल होगा, बिगिनिंग। ठीक है, बिगिन, बिगिनिंग। यहाँ पे हम इसको स्ट्रेस देकर बोलते हैं स्टॉप। ठीक है, वैसे भी ये वन सिलेबल हो गया स्टॉप, तो यहाँ पर हम इसे डबल करेंगे ही, वन सिलेबल है। यहाँ भी प्लान, ये भी वन सिलेबल ही कहलाएगा, प्लानिंग। स्नैप, ये भी वन सिलेबल कहलाएगा, स्नैपिंग, क्योंकि ये सिलेबल में नहीं आता। अब आते हैं यहाँ, इसे अगर हम बोलते हैं रीफर, तो यहाँ पे हम इसको डबल ना करते, लेकिन हम इसे बोलते हैं रिफर, तो जो स्ट्रेस होता है वो यहाँ होता है, फर, रिफर, तो ये रिफरिंग। ठीक है, उसी तरीके से डिफर, डीफर नहीं, डिफर, तो स्ट्रेस यहाँ एफ ई आर पे, तो यहाँ पे डबल आर हो जाएगा, मतलब आर को हम डबल कर देंगे। तो अगर आप ध्यान दें तो आप सिंपल सा एक रूल समझ सकते हैं कि जब स्ट्रेस होगा ना उस पर सी वी सी आ गया, कॉन्सोनेंट वाउल कॉन्सोनेंट, और अगर उस पर स्ट्रेस है तो डबल करना है। तो वो जो छोटे सिलेबल वन सिलेबल वाला है उसमें तो स्ट्रेस होगा ही क्योंकि एक ही सिलेबल है उसमें, तो उसे हमें डबल करना है, और जब स्ट्रेस नहीं तो डबल नहीं करना, ठीक है। देखिए अब ये क्या है, ये आपका एक्सेप्शन हो गया। अगर वाई आ गया, इसे भी तो हम इंजॉय बोलते हैं, इंजॉय, यहाँ स्ट्रेस है लेकिन क्योंकि ये वाई है इसलिए हम डबल नहीं करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए verbs with more than one syllable that end in consonant, वही C V C, consonant vowel consonant and not stressed, मतलब स्ट्रेस उन पर नहीं है, नो डबलिंग। देखिए अब ये क्या है, इसे हम ओपन नहीं बोलते ना, हम बोलते हैं ओपन, ठीक है, ओपन। तो यहाँ पर स्ट्रेस है इसलिए हम डबल नहीं करेंगे। इसे हम बोलते हैं एंटर, एंटर, इस पे स्ट्रेस होता है तो इसे डबल नहीं करेंगे। यहाँ ऑफर, ऑफर नहीं, ऑफर, तो स्ट्रेस यहाँ, इसलिए डबल नहीं। यहाँ सफ़र, यहाँ भी स्ट्रेस तो इसे डबल नहीं किया। ये विस्पर, इस पर भी स्ट्रेस नहीं, डबल नहीं किया। विजिट, यहाँ भी स्ट्रेस उस पर है इसलिए हम इसे डबल नहीं करेंगे। यहाँ लिसन, यहाँ भी स्ट्रेस उधर है तो इसे हम डबल नहीं करेंगे। यहाँ भी स्ट्रेस है हैपे, हैपन, हैपन, तो यहाँ भी हम इसे डबल नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपने ये समझ लिया। अब इसे याद रखने का यही तरीका है कि जब वर्ड में स्ट्रेस लास्ट वाले सिलेबल पर हो तब आप उसको डबल करेंगे, वरना नहीं करेंगे, ठीक है। आई ई आए तो उसे चेंज करें वाई में और आई एन जी लगा दें। डब्ल्यू एक्स वाई आ जाए तो उसे डबल ना करें। बाकी सबके साथ आप सिंपल आई एन जी ऐड कर सकते हैं, कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। याद रखिएगा इस चीज़ को, अगर ये आपको पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप English connection app play store से इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching this video. See you soon in the next one. Till then keep practicing. और एग्जामिनेशंस के लिए यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे जिससे आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, इवन फुल मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। Thank you.